Hello students, Maxima Minima के एप्लीकेशन में हम लोग तरह तरह के एप्लीकेशंस Maxima Minima के सीखते हैं। जैसे Maxima Minima के एप्लीकेशंस हम कैसे डेली प्रैक्टिकल लाइफ में हम कैसे कैसे एप्लीकेशन हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें एक शीट दे रखी है, उस शीट को फोल्ड करके हमें एक बॉक्स बनाना है। अब उस शीट में हमें डायमेंशन किस तरह से रखें कि उस बॉक्स का जो वॉल्यूम है वो मैक्सिमम हो जाए, ठीक। या फिर जैसे मान लो एक स्फेयर है, ठीक है, अब स्फेयर में से हमें एक सिलेंडर निकालना है। अब उस सिलेंडर की हाइट रेडियस को हम आखिर किस तरीके से रखें कि उस सिलेंडर का वॉल्यूम मैक्सिमम हो जाए, ठीक बात। या फिर मान लो हमारे पास एक कोन है, उस कोन में एक सिलेंडर को हमने फिट करना है, तो मैक्सिमम कर्व सरफेस एरिया का, मैक्सिमम कर्व सरफेस एरिया का सिलेंडर की हाइट और रेडियस क्या होगी, ठीक है। तो इस तरह के कई सारे एप्लीकेशंस जो हैं वो Maxima Minima में अपने पास बनते हैं, जिसमें हमें एक फंक्शन बनाना होता है एक पैरामीटर में। जैसे वॉल्यूम मैक्सिमम करना है तो वॉल्यूम हम बनाएंगे, जैसे कर्व सरफेस एरिया मैक्सिमम करना है तो कर्व सरफेस एरिया का फंक्शन बनाएंगे, और फिर उसमें एक पैरामीटर होता है, उस एक पैरामीटर के रिस्पेक्ट में हम डिफ्रेंशिएट करते हैं और फिर देखते हैं कि भाई आखिर कहाँ हमारे पास Maxima Minima आ रहा है। अब इसमें काफ़ी सारी बातें ऐसी हैं जो हमें पता होनी चाहिए कि भाई जैसे किसी का वॉल्यूम कितना है, किसी का सरफेस एरिया कितना है, किसी का कर्व सरफेस एरिया कितना है, ये सारी चीज़ हमें पता होनी चाहिए। जैसे मैं सबसे पहले उन्हीं चीज़ों के बारे में स्टार्ट करता हूँ। जैसे हमारे पास है मान लो कोन, सबसे पहले इसमें बहुत ज़्यादा जो यूज़ होगी वो क्या है, कोन। भाई कोन हमारे पास ये geometry होती है, दिस इज अवर कोन। ये बातें सारी आपको पता भी होंगी, ठीक, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, दिस इज व्हाट कोन। ये इसकी हाइट हो गई एच, ठीक, ये इसकी रेडियस हो गई आर, और ये इसकी स्लांट हाइट हो गई एल, ठीक। तो what is the volume of this, इसका वॉल्यूम कितना है, one by three pi r square h, कि इसका वॉल्यूम कितना है one by three pi r square h, ठीक। अब मैं इसके बात करता हूं कि भाई ये जो सरफेस एरिया है, curve surface area, curved surface area, curve surface area कितना है, pi r L. What is the curve surface area? Curve surface area is what, pi r L. अगर मैं टोटल की बात कर रहा हूं तो पाई आर एल तो कर्व सरफेस हो गया, ठीक, और जो बेस है, बेस कितना है, पाई आर स्क्वायर, तो ये हमारे पास क्या हो गया, कोन। इसके बाद एक होता है सिलेंडर, ये हमारे पास इसमें एक सिलेंडर होता है, ठीक, ये geometry सब आप जानती हैं, सिलेंडर। मान लो इसकी रेडियस है आर, इसकी हाइट है ये एच, ठीक। तो what is the volume of this cylinder, pi r square h, कि volume of a cylinder is pi r square h. What is curve surface area? Curved surface area, Surface area, what is curve surface area? फिर टू पाई आर तो पेरीमीटर हो गई इंटू हाइट एच, तो two pi r h, two pi r h. Total surface area, total की बात कर रहे हैं तो टू पाई आर एच तो कर्व सरफेस एरिया आ गया, नीचे वाला पाई आर स्क्वायर, ऊपर वाला पाई आर स्क्वायर, सही बात। This is what about cylinder. ये हमारे पास सिलेंडर के बारे में पता होनी चाहिए। स्फेयर, स्फेयर, स्फेयर जानते हैं सभी लोग स्फेयर क्या होता है। What is the volume of sphere? Four by three pi r cube. अगर आर इसकी रेडियस है तो what is the volume of this sphere? Four by three pi r cube. What is the surface area? Surface area will be four pi r square. कि इसका सरफेस एरिया हमारे पास कितना होगा? फोर पाई आर स्क्वायर. कि surface area will be four pi r square. ठीक बात, ये हमारे पास क्या हो गया? सिलेंड, स्फेयर, हेमिस्फेयर। ठीक, ये हमारे पास हेमिस्फेयर। अब इसमें भाई इसका आधा हो गया, ये, ये हमारे पास क्या हो गया? आधा। तो इसका वॉल्यूम कितना होगा? Two by three pi r cube. अगर मैं सरफेस एरिया की बात करूं तो टू पाई आर स्क्वायर ये और पाई आर स्क्वायर ये नीचे वाला, टोटल सरफेस एरिया की बात करी जाए तो टोटल सरफेस एरिया हमारे पास ये हो जाएगा। इसके बाद मैं बात करता हूं कोन के बाद, जैसे हमारे पास कोन के बाद geometry आती है भाई सर्कुलर आर्क, ये, ये सर्कुलर आर्क है। This is what circular arc, circular arc. मैं वो सारी geometry बता रहा हूं जो इसमें काम आती है। मान लो सर्कुलर आर्क ये आर है, ये थीटा है, ठीक। What is the length of this arc length? ये आर्क लेंथ कितनी है? The arc length will be r theta. ये आर्क लेंथ कितनी है? आर थीटा, ठीक है। Arc length will be r theta. What is the area? इसका एरिया कितना है? ये एरिया, ये एरिया हमारे पास कितना है? तो this area will be half pi, half r square theta, sorry ये कितना है? Half one by two r square theta, half r square theta. ये हमारे पास क्या है इसका area. This will be the area of this. अगर मैं इस पूरी लेंथ की बात करूं तो r plus r theta plus r, ये पूरी इसकी पेरीमीटर हो गई हमारे पास, ठीक। इसी तरह volume of pyramid, volume of pyramid, volume of pyramid is what? One by three area of base, one by three area of base into height, one by three area of base into height, that is the volume of a pyramid. ये हमारे पास क्या होता है? Volume of a pyramid. Volume of prism, volume of prism, What is volume of prism? Area of base, area of base into height. Volume of a prism is area of base into height. अब प्रिज्म और पिरामिड, इसमें मैं थोड़ा अंतर और बता देता हूं। जैसे प्रिज्म और पिरामिड, जैसे ये हमारे पास जो है बेस मान लो ट्रायंगल है, ठीक, और ट्रायंगल के अगर हम सारे पॉइंट को ऊपर एक पॉइंट से मिला दें इसकी पैरामीटर के, तो एक हमारे पास सरफेस, एक हमारे पास ये जो फिगर बन रही है, this is what pyramid, this is a pyramid with triangle base. ये क्या है हमारे पास, पिरामिड विद ट्रायंगल बेस। इसे बोलते हैं टेट्राहेड्रन, इसे बोलते क्या है, tetrahedron, tetrahedron. This is what tetrahedron. ये हमारे पास क्या है, टेट्राहेड्रन है। What should be the volume of this? Volume है इसका one by three area of base, area of base मतलब area of this triangle into height, इसकी हाइट कितनी है। ये तो हो गया हमारे पास पिरामिड। और अगर प्रिज्म विद ट्रायंगल बेस होता, प्रिज्म विद ट्रायंगल बेस ऐसा होता, this is what prism with triangle base. ये हमारे पास प्रिज्म विद ट्रायंगल बेस है, ये है प्रिज्म, ये है pyramid. This is pyramid with triangle base, this is prism with triangle base. तो इसका वॉल्यूम कितना होता है, area of base into height, इसका होता है one by three area of base into height. ठीक बात। तो बच्चों ये सारी चीजें हैं जो हमारे पास इसमें पता होनी चाहिए। ठीक, ये सारी चीजें हैं एप्लीकेशन वाले पार्ट में जो हमें पता होनी चाहिए। अब इसमें हम क्वेश्चन करते हैं कि भाई इसमें क्वेश्चन आखिर हमारे पास किस तरीके का बन सकता है। जैसे एक क्वेश्चन लिखिए, a sheet of 40 metre square, a sheet of 40 meter square is used to make an open water tank, is used to make an open water tank with square base, with square base. ठीक है, एक 40 मीटर शीट है, 40 मीटर स्क्वायर की शीट है, which is used to make an open tank with square base. Find dimension, find dimensions so that its volume is maximum, volume is maximum. कि भाई हमें डायमेंशन बतानी है कि इसका वॉल्यूम हमारे पास क्या हो जाए, मैक्सिमम हो जाए। अब देखो वॉल्यूम मैक्सिमम हो जाए, जैसे स्क्वायर बेस है, मान लो ये हमारे पास ये एक स्क्वायर है, ठीक है, ये ओपन टैंक है, ये अपने पास ओपन टैंक है, this is what our open tank, ये हमारे पास एक ओपन टैंक हो गया। ठीक, अब यहाँ पे हमें इसका वॉल्यूम मैक्सिमम करना है। मान लो जो बेस है स्क्वायर है, उसकी साइड है x और इसकी हाइट है h, ठीक है। तो what is the volume of this tank? तो volume of this tank is area of base into height. Area of base कितना है एक्स स्क्वायर और हाइट कितनी है एच, ठीक है। तो वॉल्यूम में हमारे पास दो पैरामीटर आ गए, एक तो पैरामीटर आ गया एक्स, एक पैरामीटर आ गया एच। जब तक दो पैरामीटर हैं वी कांट डू डिफरेंशिएशन, मतलब हम डिफरेंशिएशन नहीं करते हैं, कांट डू नहीं, हम करते नहीं है डिफरेंशिएशन। इस एक्स और एच में जरूर कोई ना कोई कंस्ट्रेंट दिया होगा। क्या? A sheet of 40 metre square is used, मतलब जो शीट की डायमेंशन है वो 40 मीटर। अब देखो शीट ओपन टैंक है तो शीट लगी कहाँ होगी बेस में, ये चार दीवार बनाने में, याली दीवार, याली दीवार, याली दीवार और याली दीवार, ये चार दीवार बनाने में हमें शीट यूज हुई होगी। बेस में कितनी यूज हुई होगी, एक्स स्क्वायर, सही। इस वाली दीवार को बनाने में एक्स एच, एक्स एच, पीछे वाले एक्स एच, इधर वाला एक्स एच, तो कितना हो गया four x h is equal to what, 40। कि x square plus four x h is equal to what, 40, ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ पे हम जो है एच की वैल्यू उठा के रख देते हैं, तो एच एक्स स्क्वायर एच कितना होगा, 40 minus x square upon four h upon four x, x cut जाएगा तो ये जाएगा forty x minus x cube upon four, that is what volume. ये हमारे पास क्या आ गया, volume as a function of x आ गया। अब हमें इसे मैक्सिमा या मिनिमा देखना है, तो हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे। Dv by d x is equal to what, 40 minus three x square upon four is equal to zero. तो x हमारे पास कितना आ गया, plus minus under root forty by three. X हमारे पास कितना आ गया, plus minus under root forty by three. अब plus minus under root forty by three minus तो हो नहीं सकता x, वो तो मीनिंगलेस है, तो x क्या होगा, अंडर रूट फोर्टी बाई थ्री। अब यहाँ पे ये मैक्सिमा देगा या मिनिमा देगा, वी हैव टू चेक। तो उसके लिए हम इसका डबल डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, d two v upon d x two. इसका डबल डिफ्रेंशिएशन कितना हो गया, minus six x upon four, ठीक। एक्स को अगर हम ये रखेंगे तो ये हमारे पास कैसा है, नेगेटिव। डबल डेरिवेटिव नेगेटिव होता है तो वो पॉइंट मैक्सिमा होता है या मिनिमा होता है, that point is point of maxima. तो ये हमारे पास मैक्सिमा का पॉइंट है, मतलब at x is equal to under root forty by three the volume of The volume will be maximum, कि वॉल्यूम हमारे पास क्या होगा, मैक्सिमम। अब x हमारे पास अंडर रूट फोर्टी बाई थ्री है, तो x की वैल्यू को हम यहाँ रख के h निकाल सकते हैं। निकाल लेना h हमारे पास कितना आ रहा है, वो हम h अपने पास यहाँ पे निकाल सकते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि हाइट कितनी आई, थोड़ा बहुत काम आपके लिए, वैसे कुछ नहीं है, यहाँ रखना है x और h हमारे पास आ जाएगा। तो बच्चों ये हमारे पास क्वेश्चन था कि एप्लीकेशन, कि भाई हम आखिर किस तरह से एप्लीकेशन कर सकते हैं। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं। Rectangles are inscribed in a semicircle of radius r. Rectangles are inscribed in a semicircle, semicircle of radius r. In a semicircle of radius r. Find the rectangle, find the rectangle of maximum area. Find the rectangle of maximum area. ठीक है भाई, हमारे पास एक सेमी सर्कल है, उसकी रेडियस r है, ये हमारे पास सेमी सर्कल है और इसकी रेडियस हमें r given है। ठीक, इसके अंदर हमें रेक्टेंगल इंस्क्राइब्ड करना है। ये हमने रेक्टेंगल बना लिया इस तरीके से, ये हमारे पास रेक्टेंगल हो गया। ठीक, हमें इसका एरिया, भाई इसकी रेडियस r है, हमें इसका मैक्सिमम एरिया, एरिया को मैक्सिमाइज करना है कि भाई इसका एरिया मैक्सिमम हमारे पास क्या हो सकता है, what should be the maximum area, उस एरिया को बताना भी है हमें। ठीक है, तो ये आर है, मान लो ये थीटा है, ठीक है, ये हमने ये इस तरह मान लिया, ये आधा आधा पार्ट होगा, सिमेट्री से हम बोल सकते हैं। तो ये आर है, ये थीटा है, तो ये कितना होगा आर कॉस थीटा, और ये कितना होगा आर साइन थीटा, ये। ठीक है, इसका मतलब व्हाट इज द एरिया, कि इसका एरिया हमारे पास कितना हो गया, area will be r cos theta, r cos theta, two r cos theta into r sine theta, that will be the maximum area. इसमें what is the variable, parameter क्या है, थीटा, आर नहीं है, आर तो गिवन है, आर तो semi circle of radius is given, radius of semi circle is given. ठीक, what is the parameter, theta. मैंने यहाँ पे एक ही पैरामीटर माना, वरना हम ये भी कर सकते थे, इसे एक्स मानते, इसे वाई मानते और फिर उसके बाद करते कि x square plus <coughs> x square plus y square is equal to r square, फिर उसके बाद करते, एक काम वो भी हो सकता था, लेकिन मैंने थीटा मान के एक ही पैरामीटर रखा। अब ये हमारे पास एरिया कितना आ गया, r square into sine two theta, अब R square into sine two theta की मैक्सिमम वैल्यू बतानी है, तो मैक्सिमम वैल्यू इसकी क्या होगी? Sine two theta, sine two theta maximum value कितनी होगी? वन, और वो कब होगी? Two theta is equal to pi by two, theta is equal to what? Pi by four. देखो इसमें तो कुछ जरूरत ही नहीं पड़ी Maxima Minima की, वरना लगाना हो तो डिफ्रेंशिएट करके देख लो भाई। किसी को मन कर रहा है कि नहीं, नहीं सर लगाओ तो सही, कुछ तो करो यार, ऐसे थोड़ी है, तो कोई बात नहीं, करके देख लो। तो यहाँ पे theta is equal to pi by four हम रखेंगे तो what is the maximum area? Maximum area is what? R square. कि भाई इसका हमारे पास मैक्सिमम एरिया क्या आ गया? मैक्सिमम एरिया हमारे पास कितना आ गया? Maximum area is what? R square. ये हमारे पास इसका मैक्सिमम एरिया है। ठीक बात। तो बच्चों ये हमारे पास क्वेश्चन था कि भाई किस किस तरीके के हमारे पास क्वेश्चंस यहाँ पे बनते हैं। इस तरह की खूब वैरायटी है, वैरायटीज़ की कमी नहीं है। इस वीडियो में इतना ही, आगे मैं आपसे और वैरायटी इस तरह की शेयर करूंगा। Thank you very much.